उत्तर प्रदेश सरकार आए दिन मदरसों के लिए नए नए फरमान जारी कर रही है। कभी स्वतंत्रता दिवस पर ध्वजारोहण की रिकॉर्डिंग का फरमान सुनाया जाता है तो कभी पोर्टल लॉन्च कर खर्चों पर नजर रखी जाती है। अब असली और नकली की पहचान करने के लिए सरकार ने जीपीएस सर्विस लगाने के आदेश दिए हैं। योगी सरकार ने उत्तर प्रदेश में मदरसों पर नजर रखने के लिए जीपीएस सर्विस लगाने के आदेश दिए हैं। सरकार ने कहा कि जीपीएस सर्विस के जरिए मदरसों में नकली छात्रों और कर्मचारियों को आसानी से बेपर्दा किया जा सकेगा। सरकार ने मदरसा शिक्षा परिषद के रजिस्ट्रार को निर्देश दिया कि सभी 16,000 मदरसों की जियो टैगिंग की जाए। इसके बाद मदरसों को एक कोड दिया जाएगा, जिसके जरिए असली नकली की पहचान की जाएगी। आदेश में कहा गया है कि सभी मदरसों को 15 अक्टूबर तक अपनी मान्यता और राज्य सरकार से सहायता को बनाए रखने के लिए सरकारी वेबसाइट पर पंजीकरण करना होगा। इतना ही नहीं, योगी सरकार के मदरसों के खर्च पर भी टेढ़ी नजर है। राज्य सरकार ने मदरसों के क्लासरूम के मैप, इमारत की तस्वीरें और टीचर्स के बैंक अकाउंट भी मांगे हैं। कर्मचारियों के आधार कार्ड की डिटेल सरकार के पोर्टल पर अपलोड करने के लिए भी कहा गया है। खातों की जांच के बाद ही शिक्षकों और कर्मचारियों को तनख्वाह दी जाएगी। पोर्टल पर मदरसों द्वारा दी गई जानकारी की जांच जिला अल्पसंख्यक अधिकारी करेगा और इसके बाद किसी भी डेटा में बदलाव करने की अनुमति नहीं होगी। DB Live की रिपोर्ट।